जे मतादी रधे रधे आई ये सुनते हैं शवभाग्य शुन्दरी ब्रत कथा पोजन बिधी इवं महत्व शवभाग्य शुन्दरी ब्रत शुहागिनों का तिवहार है यह ब्रत शुभाग्य की कामना वशंतान सुक की प्राप्ति हे तु किया जाता है यह ब्रत शुभाग्य वती इस्त्रियों के लिए अखन सुभाग्य का वर्दान होता है और उन्हें संतान का शुक देने वाला होता है इस ब्रत को करने से विबाही तिस्त्रियों के शुभाग्य में ब्रिधी होती है दामपत्य दोश विबाह नो होना या देर होना तथा मंगली दोश को दूर करने वाला होता है शुभाग्य शुन्दरी ब्रत इस्त्रियों के लिए मंगल कारी होता है इसी दिन माता सती ने अपनी कठोर साधना और तपस्या द्वारा भगवान सीव को पाने का शंकल किया था जिसके फल्सरू भगवान सीव उन्हें पती रूप में प्राप्थ हुए इसी प्रकार अपने पूर्वजन में पार्वती रूप में उन्होंने पुनह शिव को पती रूप में पाने के लिए घोर साधना की कठिन परिच्छा की सफलता को पूर कर लेने पर प्रभु ने उन्हें पुनह वरण किया और शिव पार्वती का अविवाशंपन हुआ इसलिए मापार्वती की भाती श्वयम के लिए उत्तमबर का चैन करने है तू शवभागे सुन्दरी ब्रत की पौरारिक महत्ता परिलच्छी थोती है इस ब्रत के प्रभावशे अखन सौभागे वती होने का आशिर बात प्राप्थ होता है शवभागे सुन्दरी ब्रत की पूजा बिधी शवभागे सुन्दरी के दिन शुर्योदय के समय उठकर सभी कामों से निब्रेथ होकर अश्नान करके साप सुत्रे वस्त्र धारण करने अब भगवान सीव और माता पार्वती का मनन करके ब्रत का संकल्पने एक चोकी में लाल या पीली रंका वस्त्र धाकर माता पार्वती सहित शिवजी और गड़ेश जी की तस्वीर या मुर्ती अस्थापित कर दे मा पार्वती को शोलह स्रिंगार अर्पित करें इसके साथ ही शिंदूर रोली फूल माला कुमकुम के साथ भोग लगाएं और एक पाहन में दो सुपारी, दो लौं, दो हरी लाईची, एक बतासा और एक रुपे रखकर चढ़ादें भगवान सीव को भी सफेद रंका चंदन, अच्छत, फूल, माला चढ़ाने के साथ भोग लगादें अंत में घी का दीपक और धूप जलाकर चालिसा मंत्रों का जाब करें, मापार्वती के इस मंत्र का जाब करें ओम उमाय नमाह, देवी देई उमे गोरी त्राहि मां करुडानि थे, माम अपर्धा सांतव्य भक्ति मुक्ति प्रदाभव अंत में आरती करके भूल चुक के लिए माफी मांगने दिन भर ब्रत रखें माना जाता है कि इस दिन ब्रामणों को भूजन कराने से ब्रत का कई गुना अधिक फल मिलता है शवभा की शुंदरी ब्रत का महत्व इस दिन महिलाएं मनोंकूल पती और पुत्रप्राप्ती के लिए इस ब्रत को करती है महिलाएं इस दिन तेल मिश्रित जल से शिवपार्वती को अश्नान कराकर यतोचित वस्त्र शर्वाभुशर आदि से पूजा करते हुए मंत्र जाप करती है वो मा से प्रार्षना किरती है कि हे माता आप मेरे पापों का नाश करें मुझे शवभागे प्रदान करें और मुझे शर्वशिधियां प्रदान करें ब्रत ब्यक्ति के शुक्षवभागे में ब्रिधी करता है शवभागे से जुड़े होने के कारण इस ब्रत को विबाहित महिलाएं और नव विबाहित महिलाएं करती है इस उपवास को करने का उदेश्य अपने पती वशंतान के लंबी आयू और शुखी जीवन की कामना करना है जिन महिलाओं की कुंदली में बैबाहिक शुक में कमी या विबाह के बाद अलगाओ जैसे अशुभ योग बन रहे हो उन महिलाओं को भी यह ब्रत विशेश रूप से करना चाहिए इस ब्रत के विशे में यह मान्यता है की यह उपवाश नियम अनुसार किया जाए तो बैबाहिक शुक को बढ़ाता है तथा दामपत्ती जीवन को शुक में बनाए रखने का शहयोग करता है